हिंगणघाट शहर के मोता स्कूल के जूने कॉटन मार्केट के पास की कोठारी बिल्डींग फ्लैट में घर वाले nagpur जाते ही एक घंटे में चोरों ने अपना हाथ साफ किया। हरीश गोविंद हुरकट अपने परिजन के अंतिम संस्कार को nagpur के लिए गए थे। हिंगणघाट में हरीश गोविंद हुरकट और ताराबाई हुरकट इनके घर में साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे के दरमियान चोरी हुई। सुबह दस बजे के दरमियान nagpur के परिजन के अंतिम संस्कार के लिए परिवार के साथ वे गए थे। तब मुख्य दरवाजे की कड़ी तोड़ चोरों ने घर में प्रवेश किया। उसके बाद बेडरूम में प्रवेश करके अलमारी का दरवाजा तोड़ के 40 से 50 लाख का सोना चांदी हीरे घर से लेके गए। इनका जिनिंग का व्यवसाय है। यह शहर की सबसे बड़ी चोरी की वारदात है। प्राथमिक जानकारी के अनुसार पड़ोसी ने दो युवकों को देखने की बात कही है, लेकिन अब तक कुछ भी पता नहीं चला। नजदीक पड़ोसी को चोरी होने की बात मालूम हुई, तब उसने चोर करके आवाज लगाई। तब एक युवक बैग में सभी चोरी का माल लेके भागता दिखा। दूसरा युवक बाइक लेके नीचे खड़ा था। तब दोनों युवक भागने में सफल हुए। उनके बाइक पे नंबर नहीं थे, ये बात सामने आई। उसके बाद वर्धा जिला के पुलिस अधीक्षक प्रशांत होलकर इन्होंने भी घटनास्थल का जायजा लिया। तब पुलिस द्वारा वर्धा से डॉग स्क्वाड भी बुलाया गया, लेकिन नीचे की ओर से आने के बाद आगे नहीं बढ़ा। फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट द्वारा भी जायजा लिया गया था। आगे की कार्रवाई हिंगणघाट पुलिस द्वारा की जा रही है। शहर में दिन दहाड़े इतनी बड़ी चोरी की पहली वारदात है। हिंगणघाट से रवि नौरकर की रिपोर्ट, INBCN NEWS nagpur.